जय हिंद दोस्तों, यूपी पुलिस की बहुत सारी अपडेट आई है। जो आपका एग्जाम होने वाला है वो पहले बताया गया 11 फरवरी के आसपास होने वाला है, बट जो अभी कुछ दिन पहले नोटिस वायरल हो रही है उसमें 18 फरवरी बताया गया है। और ये आपको बता दूं कि फरवरी में ही एग्जाम होने का क्यों चांसेस है, क्योंकि 11 फरवरी को ARO और RO का एग्जाम है जिसमें 5 लाख से अधिक स्टूडेंट फॉर्म भरे हैं और 18 फरवरी खाली है। तो ट्रेनिंग सेंटर जो एग्जाम सेंटर है उनसे डिटेल मांगी गई है कि आप डिटेल बताएं क्या कैपेसिटी है, क्या स्ट्रेंथ है आपकी जो इस दिन पेपर हो सकता है। और भर्ती बोर्ड का ये है कि एक ही दिन में एग्जाम कराने का चांसेस है, पूरी प्रोबेबिलिटी है। तो ये आपको समय कम मिलेगा तैयारी करने के लिए। और जो लोग इस आस में भी बैठे हुए हैं कि अभी फरवरी में एग्जाम टल सकता है या नहीं, देखिए फरवरी में 11 फरवरी के बाद से आपका 18 फरवरी या फिर 25 फरवरी, ये तीनों दिन संडे पड़ रहा है, इनके बीच में कभी भी आपका एग्जाम होने के मैक्सिमम चांसेस है। डिपार्टमेंटल लेटर जो होते हैं वो वायरल हो रहे हैं, तो उसमें पता एकदम बाकायदे पता चला है और ये चीज़ एकदम कंफर्मेशन के साथ बोला जा रहा है कि आपका एग्जाम होगा फरवरी में ही होगा। दूसरी चीज़ आपको बता दूं, एज को लेकर बहुत लोग कंफ्यूज हो रहे हैं कि कैसा है। एज में देखिए 3 साल की छूट मिली हुई है, तो जो 3 साल जैसे 18 से 22 था जनरल के लिए वो 18 से 25 हो गया, जो फीमेल के लिए 18 से 25 था वो 18 से 28 हो गया है। हर कैटेगरी में हर वर्ग को 3 साल की छूट दी गई है। ये बहुत बड़ी खुशखबरी है। बहुत सारे मेरे पास मैसेज आ रहे थे, बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि सर मैं बस 10 दिन से रह गया, 1 महीने से रह गया। तो भाई आप लोगों के लिए बहुत बहुत बधाई हो। मैं वीडियो लेट बना रहा हूँ इससे रिलेटेड, लेकिन ये जानना बहुत ज़रूरी है। दूसरी चीज़, आपको Eligibility क्राइटेरिया के बारे में बता दे रहा हूँ मैं कि क्या होती है। उससे पहले आप एक चीज़ जान लो, आप यूपी पुलिस की तैयारी कर रहे हो, बहुत से लोग कमेंट करते हैं बुक्स के रिलेटेड। आपको ये बहुत जानना जरूरी है कि आपके कौन से बुक्स से पढ़ें, ऑफलाइन तैयारी करें कि ऑनलाइन तैयारी करें, ये भी आपके जानना जरूरी है। नोट्स बुक्स कौन से इंपॉर्टेंट है वो भी जानना जरूरी है। तो उससे रिलेटेड आप में से बहुत लोगों को ये भी कंफ्यूजन होता है कि टेक्स्ट बुक कौन सा पढ़ें, टेक्स्ट बुक से पढ़ें या क्वेश्चन बैंक से पढ़ें। तो ये सारी जो बुक्स होती हैं ये अलग अलग नीड्स फील करती हैं। क्वेश्चन जैसे प्रैक्टिस सेट का काम होता है वो अलग होता है और क्वेश्चन बैंक का काम होता है वो अलग होता है, गाइड बुक का काम अलग होता है। और आप लर्निंग स्टेट में जैसे जिसका सिलेबस नहीं कंप्लीट हुआ तो वो उनको अलग अलग सब्जेक्ट की बुक्स लेनी पड़ेगी, ठीक है। और जिनका सिलेबस कंप्लीट हो गया उनके लिए गाइड बुक बढ़िया है, मैं दिखा दे रहा हूँ। अग्रवाल एग्जाम कार्ड पब्लिकेशन की गाइड बुक है, इनके साथ साथ इनकी प्रैक्टिस सेट भी आती है। तो जिनका सिलेबस कंप्लीट हो गया है वो एक गाइड बुक के साथ साथ इनका प्रैक्टिस सेट भी लगा सकते हैं। और जिनकी प्रिपरेशन नहीं कंप्लीट हुआ, मतलब बहुत सारे बुक्स नहीं रखे हैं, गाइड बुक में बेसिकली होता क्या है कि आपको हर सब्जेक्ट का हिंदी, मैथ्स, जीके सब सारे सब्जेक्ट्स दिए गए हैं और सबके क्वेश्चन भी दिए गए हैं। तो प्रीवियस ईयर के भी क्वेश्चन रहते हैं और इनके प्रैक्टिस सेट में भी क्वेश्चन रहते हैं। प्रैक्टिस सेट में प्रीवियस ईयर के भी क्वेश्चन रहते हैं, जिसे लगाने से आपकी जो होते हैं कॉन्सेप्ट क्लियर होते हैं, आपको समझ में आता है किस टाइप के क्वेश्चन आ रहे हैं। और आप अगर एडवांस स्टेज पे है, जैसे आपका सारा सब्जेक्ट कंप्लीट हो गया, प्रैक्टिस भी कर लिए हो, तो ये बुक फिर भी आपको काम आएगी। अग्रवाल एग्जाम कार्ड की जो है कि आपको प्रैक्टिस में ज़्यादा हेल्प मिलेगी। आपको पता है कि OMR based exam होने वाला है, तो आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे आपके लिए उतना ही बढ़िया है। तो आप एक डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दे रहा हूँ, आप वहां से जाकर इस बुक को बाई कर सकते हैं, देखिए एक बार। अब बात करते हैं आपकी Eligibility की। देखिए एग्जाम आपको पता है 27 दिसंबर से लेकर 18 जनवरी तक है, जिसमें 26 जनवरी तक फॉर्म भरे जाएंगे। बहुत से लोग दिक्कत कर रहे हैं, बहुत से लोग गलती कर रहे हैं फॉर्म भरने में। मैं उसके ऊपर नेक्स्ट वीडियो बना दूंगा, क्या दिक्कतें आ रही हैं क्या नहीं। डॉक्यूमेंट से रिलेटेड ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं, तो उसको जाकर देखिए क्या क्या डॉक्यूमेंट जरूरी है। अभी भी समय है उस चीज़ को बनवा लें। देखिए बहुत से लोग ये भी क्वेश्चन कर रहे थे 10th चाहिए, 12th चाहिए, ग्रेजुएशन। देखिए 12th पास होना चाहिए किसी भी स्ट्रीम से हो, ठीक है। ग्रेजुएशन है, अगर एज हो गई है तो आप फिर भी बात सकते, लेकिन मिनिमम 12th पास होना चाहिए किसी भी बोर्ड से। और हाइट जो होती है, बेसिक रिक्वायरमेंट आपको Eligibility बताता रहा हूँ। हाइट जो होगी वो मेल की 168 सेंटीमीटर है और फीमेल की 152 सेंटीमीटर है। ST category की अलग है। एंड रनिंग की जो होती है वो आपकी 4.8 किलोमीटर मेल के लिए 25 मिनट में है और फीमेल के लिए 2.4 किलोमीटर 14 मिनट में है। ये जो है बेसिक रिक्वायरमेंट। और फीमेल की वेट चेक होती है और मेल की चेस्ट चेक होती है। तो ये जो बेसिक रिक्वायरमेंट है, अगर आप इस चीज़ में फुलफिल होता है। अब बाकी मेडिकल से रिलेटेड मैं बता दूंगा, फ्लैट फुट इन सबसे रिलेटेड मैं वीडियो बना दूंगा। बाकी ये सब चीज़ें जो बेसिक रिक्वायरमेंट है, अगर आप इस चीज़ में एलिजिबल हो और इस चीज़ में है, डॉक्यूमेंट आपका सही है, सब कुछ है, तो आप फॉर्म भरिए। फॉर्म भरने में क्या गलती करोगे वो मैं नेक्स्ट वीडियो बना के बता दूंगा आपको। आप अपनी एग्जामिनेशन की तैयारी करो और एकदम ये मान के रखो कि आपका एग्जाम फरवरी में होने वाला है। आपके पास बहुत कम दिन बचे हैं, मुश्किल से 40-45 दिन बचे हुए हैं। अब इसी में आपको तैयारी करनी है। जो लोग अभी से स्टार्ट कर रहे हैं, अभी भी मौका है, 7 से 8 घंटा देना है। आप मेरे साथ जुड़िए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। इंस्टाग्राम पे हूँ, फेसबुक पे हूँ, दोनों जगह आप क्वेश्चन पूछ सकते हो, अपने क्वेश्चन करें, क्वेरी करें, मैं उसको रिप्लाई करूंगा। कोशिश करता हूं आप लोगों के लिए ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे से अच्छे वीडियो बना सकूं। और बहुत बहुत thank you मेरे 20,000 सब्सक्राइबर करने कंप्लीट करने के लिए। ज़्यादा से ज़्यादा इस फैमिली को बढ़ाए, दरोगा यूपी ब्लॉग फैमिली को, ठीक है। मिलते हैं किसी और वीडियो में दोस्तों, जय हिंद।